हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर प्रवीण गुप्ता और आज हम यहाँ पर स्टडी करेंगे De Morgan's theorem और साथ में देखेंगे कुछ एग्जाम्पल्स। तो आइए सबसे पहले हम डी मॉर्गन थ्योरम की जो फर्स्ट थ्योरम है उसको समझते हैं। डी मॉर्गन थ्योरम की जो फर्स्ट थ्योरम है वो ये कहती है कि A dot B prime is equals to A prime plus B prime. यहाँ पर ये केवल दो वेरिएबल्स को लेकर बताई गई है, लेकिन ये कितने भी वेरिएबल्स के लिए एप्लीकेबल है। यानी कि अगर आपके पास में x dot y dot z dot w चार वेरिएबल भी हैं और अगर आपने उसके ऊपर प्राइम लगा दिया है तो ये किसके बराबर होगा? ये बराबर होगा x prime plus y prime plus z prime plus w prime. अब इस जो De Morgan's theorem है इसको हम यहाँ पर प्रूव भी करेंगे, लेकिन इससे पहले हम स्टेटमेंट को अच्छी तरह से समझ लेते हैं। यहाँ पर हमें करना क्या है कि जितने भी वेरिएबल्स हैं उनके ऊपर प्राइम लगा देना है। अगर यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये जो प्राइम है वो पूरे x, y, z, w के ऊपर प्राइम लगा हुआ है, तो इंडिविजुअल के ऊपर प्राइम लगा देना है और डॉट के निशान को प्लस के निशान में चेंज कर देना है, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। ये इस तरीके से आपको ये डॉट के निशान को प्लस के निशान में चेंज कर देना है और वेरिएबल के ऊपर, हर एक वेरिएबल के ऊपर प्राइम लगा देना है। तो इसको समझने के लिए यहाँ पर क्योंकि हमारे दो इनपुट वेरिएबल्स हैं ए तथा बी, तो यहाँ पर चार पॉसिबल कॉम्बिनेशंस बनेंगे zero zero, zero one, one zero and one one. तो सबसे पहले हम ए एंड बी कर लेंगे, क्योंकि आप देख रहे हैं कि जो सबसे पहले है यहाँ पर ए एंड बी है, तो सबसे पहले हम ए एंड बी कर लेंगे। आपको पता है कि वन केवल वहीं होगा जहाँ पर कि वन वन है, बाकी सब जगह जीरो होगा। इसके बाद में ए डॉट बी हमने कर लिया है, अब हम इसका प्राइम करेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो एल एस, एल एच एस है वहाँ पर ये प्राइम है, तो हमने इसका प्राइम कर लिया। प्राइम का मतलब है कि जो भी ए बी आया है उसका जस्ट रिवर्स, यानी जीरो को वन, वन को जीरो, तो जीरो का हमने वन कर दिया यहाँ पर सभी जगह, और यहाँ वन था इसका जीरो कर दिया। इस तरीके से हमें यहाँ पर क्या मिल गया, ए बी प्राइम मिल गया। अब हमारा जो राइट हैंड साइड है वहाँ पर क्या है, ए प्राइम और बी प्राइम है। ए और बी हमें पहले से ही पता है। अब हमें सिंपली क्या करना है, ए का प्राइम करना है और बी का प्राइम करना है। ए यहाँ पर है तो इसका प्राइम करेंगे तो जीरो का वन हो जाएगा, वन का ज़ीरो हो जाएगा, ज़ीरो का वन हो जाएगा, वन का ज़ीरो हो जाएगा। इसी तरीके से बी प्राइम भी हम यहाँ पर बी है, इसको बी प्राइम को कर लेंगे तो ये वन वन ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा। अब जो राइट हैंड साइड पर आप देखिए कि A prime plus B prime है, तो यानी कि हमें क्या करना है, ए प्राइम तथा बी प्राइम का और ऑपरेशन करना है। अब यहाँ वन और वन यानी कि वन प्लस वन वन होता है, ज़ीरो प्लस वन भी वन होता है, वन प्लस ज़ीरो, क्योंकि दोनों जगह ज़ीरो है इसलिए यहाँ पर ज़ीरो होगा। तो इस तरीके से ये हमारे पास में आ जाएगा A prime plus B prime. अब आप देखें कि ये जो आपका कॉलम है और ये जो दो कॉलम है, क्या इसमें जो आउटपुट है वो सेम है क्या? तो आप देखें वन है, यहाँ पे भी वन है, ये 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 ज़ीरो है और ये ज़ीरो है। इसका मतलब ये दोनों बराबर हैं। ये ही हमें यहाँ पर प्रूव करना था टू वेरिएबल्स के लिए। इसी तरीके से हम इसे थ्री वेरिएबल्स के लिए भी प्रूव कर सकते हैं। नेक्स्ट जो डी मॉर्गन थ्योरम का जो सेकंड स्टेटमेंट है या सेकंड थ्योरम है, वो क्या कहती है कि यदि <clears throat> a plus B का बार है तो क्या होगा? तो प्लस का साइन डॉट में कन्वर्ट हो जाएगा और पहले की तरह ही a के ऊपर प्राइम आ जाएगा और b के ऊपर भी प्राइम आ जाएगा। ये जो प्राइम देख रहे हैं आप, <clears throat> ये यहाँ पर आ जाएगा। ये कितने भी वेरिएबल के लिए, जैसे कि पहले वाली थ्योरम में मैंने आपको बताया था, अगर हमारे पास में चार भी वेरिएबल हैं a plus B plus C plus D का अगर हमें बार का सॉल्यूशन करना है तो ये होगा A bar dot B bar dot C bar dot D bar. यानी कि बेसिकली यहाँ क्या हो रहा है, जो प्लस का साइन है वो डॉट में चेंज हो रहा है और हर एक वेरिएबल के ऊपर जो है वो प्राइम या बार आ रहा है, यानी कि वो इन्वर्ट हो रहा है। अब इसका जो टू वेरिएबल के लिए जो ट्रुथ टेबल है उसके थ्रू जो सॉल्यूशन है वो इस तरीके से है, क्योंकि ए बी आपके तो चार एंट्रीज हो गई, zero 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 one one zero and one one, ये इनपुट हो गए ए और बी। फिर आप देख रहे हैं कि ए प्लस बी का बार है, तो यहाँ पर आप ए प्लस बी इस वाली जगह पर देख रहे हैं, तो ए प्लस बी आप कर लीजिए, ए और बी जब है तो इनका और ऑपरेशन करना है सिंपली, तो और ऑपरेशन कर लीजिए तो ये आएगा ज़ीरो वन वन वन। और इसके बाद में इसका बार करना है, तो इसका बार का मतलब है ज़ीरो का वन करना है, वन का ज़ीरो करना है, वन का ज़ीरो करना है, वन का ज़ीरो, यानी कि हमने ए प्लस बी पहले निकाल लिया और उसके बाद में जो उसका बार करना है तो उसका जस्ट हमने बार कर दिया। अब इसको हमें किसके बराबर प्रूव करना है, A prime dot B prime के बराबर प्रूव। तो यहीं पे हमने पहले ही ए प्राइम ले लिया था। ए प्राइम का मतलब है जो भी ए की एंट्री है उसका जस्ट उल्टा, यानी जीरो का वन, जीरो का वन, वन का जीरो, वन का जीरो हमने यहाँ पर ये ऐसे कर दिया। इसी तरीके से हमने बी प्राइम यहाँ पर निकाल लिया। तो ए प्राइम और बी प्राइम हमने पहले ही यहाँ पर निकाल लिए इस टेबल में, और उसके बाद में हम उन, हमने इन दोनों का दोनों एंट्रीज़ का एंड ऑपरेशन कर दिया। तो ज़ीरो को वन के साथ में एंड वन को वन के साथ में हम एंड करेंगे तो वन आएगा, बाकी सभी जगह पर ज़ीरो आ रहा है एक, इसलिए यहाँ पर जो तीनों एंट्रीज हैं वो ज़ीरो होंगी। अब यहाँ पर हमें ये देखना है कि हमारा जो हमें क्या चाहिए था, ए प्लस बी का बार, और क्या ये बराबर है इसके ए बार डॉट बी बार के। तो आप देखेंगे कि ये जो दोनों एंट्रीज़ हैं यहाँ पर ये बिल्कुल बराबर हैं, इसलिए हम ये कह सकते हैं कि ये बराबर है A bar dot B bar के। ये टू वेरिएबल के लिए हमने यहाँ पर ट्रूथ टेबल के थ्रू इसको सॉल्व किया है और इसी तरीके से हम यहाँ पर थ्री वेरिएबल के लिए या फोर वेरिएबल के लिए भी इसको सॉल्व कर सकते हैं। आइए अब हम यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। जो पहला एग्जाम्पल है वो है कि हमारा एक फंक्शन है जहाँ पर ये है x dot Y का प्राइम है, केवल y का प्राइम है, और फिर ये x dot y के प्राइम का पूरे का प्राइम है, इसका डॉट हो रहा है यानी कि एंड ऑपरेशन हो रहा है दूसरी टर्म से y prime plus Z से। और ये जो आप यहाँ पर देख रहे हैं इस पूरे का भी प्राइम हो रहा है। तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे? इसको सॉल्व करना काफ़ी आसान है। सबसे पहले आप इस बार के नीचे जितनी भी टर्म्स आ रही हैं इनको आप एक अलग से ये मान लें कि ये फॉर एग्जांपल ये टर्म ए है और ये वाली जो टर्म है वो बी है। तो बेसिकली एक तरह से यहाँ पर क्या हुआ कि ए डॉट बी का प्राइम है ये एक तरीके से, जहाँ पर ए की वैल्यू ये है जो यहाँ पर दिखाई हुई है तीर के निशान से, और बी की वैल्यू तीर के निशान से जो ब्रैकेट में है वो दिखाई हुई है। तो ये होने के बाद में आपको पता है कि ए डॉट बी का जो बार है वो किसके बराबर होता है, A prime plus B prime के बराबर होता है। तो ये इसको आप इससे मैच करेंगे तो ये देखें कि ये ए है और ये ये है और यहाँ पर प्लस का साइन ये यहाँ पर आ गया है, यानी कि जो टर्म थी हमारी x dot y prime का प्राइम का भी प्राइम, यानी कि इस टर्म का भी प्राइम हमने यहाँ पर कर दिया है। इसी तरीके से जो ब्रैकेट में टर्म थी y prime plus Z का होल प्राइम, ये हमने यहाँ पर कर दिया। अब क्योंकि यहाँ पर जो पहली टर्म है उसमें प्राइम का भी प्राइम हो रहा है, तो प्राइम का प्राइम वही वैल्यू होती है, यानी ए प्राइम अगर कहीं है और उसका प्राइम हमने अगर किया है तो वो ए ही होगा। इस चीज़ को हम यहाँ पर याद रखते हुए हमने जो है इसको सॉल्व किया है। तो ये आ गया हमारा एक्स डॉट वाई प्राइम, क्योंकि ये टर्म यहाँ पर ओरिजिनल टर्म ये थी, प्लस का साइन एज it is है और यहाँ पर ये अब हमने यहाँ पर इसको डी मॉर्गन थ्योरम को यूज़ करते हुए यहाँ पर इसको वाई प्राइम का प्राइम डॉट, क्योंकि प्लस का साइन डॉट में चेंज हो जाएगा और जो हमारा जेड है उसका प्राइम हो जाएगा। तो यहाँ पर भी हमने डी मॉर्गन, पहले भी हमने डी मॉर्गन थ्योरम यूज़ की थी, अब वापस से हमने यहाँ पर इंडिविजुअल टर्म्स के लिए जो है वो डी मॉर्गन थ्योरम यूज़ की है। तो ये y prime का प्राइम डॉट z prime हो जाएगा। अब ये हमने यहाँ पर एज it is लिख लिया, plus y prime, y prime का प्राइम है तो वो y रह गया और यहाँ पर ये z prime है तो ये z prime आ गया। अब इस तरीके से यहाँ पर ये आ गया x dot y prime plus y z prime. तो ये हम यहाँ पर बहुत आसानी से समझ सकते हैं इस एग्जाम्पल। तो आइए हम यहाँ पर De Morgan theorem के सेकंड एग्जाम्पल को समझते हैं। ये एग्जाम्पल थोड़ा डिफ़िकल्ट है, लेकिन आप इसको ध्यान से देखेंगे तो ये आपको काफ़ी आसान नज़र आएगा। यहाँ पर आप जो देख रहे हैं कि प्राइम कहाँ कहाँ पर है, यहाँ पर प्राइम है और यहाँ पर प्राइम है, इसलिए आप इस एक्सप्रेशन को, यानी कि ये जो पूरा एक्सप्रेशन है यहाँ से लेके यहाँ तक, इसको आप P मान सकते हैं और यहाँ से लेके यहाँ तक के एक्सप्रेशन को आप Q मान सकते हैं। तो बेसिकली ये जो एक्सप्रेशन है <clears throat> वो है P prime plus A prime B dot Q prime. अब जो आपका यहाँ पर P है उसका प्राइम है, तो आप देखें कि आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं, डॉट का जो साइन है वो प्लस में यहाँ पर कन्वर्ट हो जाता है। ए बी प्राइम जो टर्म है उसके ऊपर एक प्राइम आ जाता है, क्योंकि ए बी प्राइम अपने आप में एक वेरिएबल है और उसका प्राइम, क्योंकि जो भी टर्म होती है उसका हम हमें प्राइम करना होता है। तो ये हमने ए बी प्राइम का भी प्राइम कर दिया यहाँ पर, ये जो टर्म आप यहाँ पर देख रहे हैं। इसी तरीके से यहाँ पर ए प्लस सी जो दूसरी टर्म है यहाँ पर ए प्लस सी का हमने प्राइम कर दिया। अब ये आपका एज it is है और यहाँ पर ये जो टर्म आपकी थी A plus B prime plus C prime, ये आपकी बेसिकली क्यू थी और इसका क्यू प्राइम जब हम करेंगे तो प्लस के साइन को डॉट में कन्वर्ट कर देंगे और हर एक वेरिएबल यानी ए पर बार, बी बार पर बार, सी बार पर बार, क्योंकि सी प्राइम यहाँ पर अंदर है इसलिए ये सी प्राइम पर प्राइम आ जाएगा। अब ये जो बी प्राइम है वो बेसिकली आपका बी हो जाएगा, बी प्राइम का प्राइम, और इसी तरीके से सी प्राइम का प्राइम जो है वो आपका सी हो जाएगा। अब हम यहाँ से चलते हैं तो यहाँ पर ये वापस से हमें डी मॉर्गन थ्योरम इस पे यूज़ करनी पड़ेगी, क्योंकि ये ए बी बार का बार है। तो उस बार को सॉल्व करने के लिए, सबसे ऊपर वाले बार को सॉल्व करने के लिए जो डॉट का साइन है यहाँ पर, ये प्लस के साइन में कन्वर्ट हो जाएगा। ए इंडिपेंडेंट है तो उस पर बार आ जाएगा और बी बार पर बार आ जाएगा यहाँ पर। तो ये आप यहाँ पर देख रहे हैं। इसी तरीके से ए प्लस सी पर बार है तो ये आपकी जो टर्म है प्लस की जगह यहाँ पर डॉट आ जाएगा और ये ए बार और सी बार हो जाएगा। इसी तरीके से ये जो आपके ए प्राइम बी है, ए प्राइम बी, अब आपका जो ए प्राइम बी है उसका एंड ऑपरेशन होगा किससे, A bar dot B bar का बार डॉट सी बार के बार से। तो बी बार का बार मैंने आपको बताया था कि बी हो जाएगा और ये सी हो जाएगा, तो ये बी सी इसकी वजह से है। अब यहाँ पर जो आप देख रहे हैं कि ए प्राइम बी, तो ए प्राइम ये ए प्राइम है और ये जो है बी, ये यहाँ पर बी है और A prime B dot A prime, तो हमने यहाँ पर जो समान टर्म्स थी A prime dot A prime पहले लिख लिया। तो ये जो आप देख रहे हैं ये बेसिकली इसका एंड ऑपरेशन है इसके साथ में। तो ये जो है यहाँ पर आपके इस तरीके से ये यहाँ पर आ जाता है और बाकी की जो टर्म है आपकी बी और सी वो इसके साथ में भी एंड ऑपरेशन यहाँ पर हो जाता है। अब ये जो आपने यहाँ पर लिखा ए प्राइम और बी बार का बार आपका बी हो गया, इसी तरीके से यहाँ पर ये ए प्राइम हो गया और ये सी प्राइम हो गया, डॉट का निशान आ गया। अब आपको पता है कि A prime dot A prime is equals to क्या होगा, ए प्राइम, क्योंकि हम जानते हैं कि एक्स डॉट एक्स बराबर एक्स होता है। इसी तरीके से यहाँ पर बी और बी है तो वो भी बी हो जाएगा, B dot B is equals to B हो जाएगा। तो इस तरीके से ये जो टर्म है वो क्या रह जाएगी, केवल ए प्राइम बी सी रह जाएगी। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ए प्राइम और ए प्राइम सी, इन दोनों टर्म्स को हमने में से ए प्राइम को हमने एक तरह से कॉमन ले लिया और ये बचा आपका वन प्लस सी प्राइम, क्योंकि वन को हम किसी भी के साथ में और ऑपरेशन करते हैं तो ये आप ऑलरेडी जो बुलियंस की लॉज हैं उनको, बेसिक लॉज हैं उनको आप देख चुके हैं। तो ये जो है ए प्राइम यहाँ पर रह जाएगा, बाकी बचा आपका बी, तो ये यहाँ पर आ गया और ये ए प्राइम बी सी यहाँ पर आ गया। तो इसको सॉल्यूशन से हमारा यहाँ पर क्या आया, ए प्राइम आया, तो ये हो गया A prime plus B plus A prime B C. अब वापस से इस टर्म में और इस टर्म में से हम जो है वो ए प्राइम को हम एज it is यहाँ पर रहने देते हैं और इन दोनों टर्म्स में से बी और बी जो है उसको हम यहाँ पर कॉमन ले लेते हैं, तो ये आ जाता है one plus A prime C. अब वन के साथ में कोई भी वेरिएबल अगर आता है तो वो वन ही होता है, ये हम पहले ही देख चुके हैं। तो ये हमारा basically A prime plus B हो जाता है। इस तरीके से हम डीमॉर्गन थ्योरम्स को यूज़ करके किसी भी ऐसे बुलियन एक्सप्रेशन को सॉल्व कर सकते हैं जो हमें दिखने में काफ़ी बड़ा लग रहा है। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है सिंप्लीफिकेशन का कि इससे हमें नंबर ऑफ गेट्स जो है रियलाइजेशन में जब हम सर्किट को रियलाइज़ करते हैं, डिजिटल सर्किट को, तो वो काफ़ी कम हो जाते हैं। Thanks for watching this video.